नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का ऑल एग्जाम गाइड गुरु पर। दोस्तों इस वीडियो में आप gk के क्वेश्चन साइड पेपर को देखेंगे। इस वीडियो में मैंने 30 क्वेश्चन सिलेक्टेड लिए हैं जो रेगुलर एग्जाम में पूछे जा रहे हैं। वीडियो फ्री है, पूरा देखिए, चेक करिए क्या ये क्वेश्चन आपसे बनते हैं। दोस्तों इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं 2000 क्वेश्चंस की gk की पीडीएफ दे दे रहा हूं, आप उसको डाउनलोड करके पढ़ लीजिएगा। साथ साथ में 1000 MCQ साइंस के क्वेश्चंस की भी पीडीएफ रहेगी, आप उसको भी डाउनलोड कर लीजिएगा। वो भी क्वेश्चंस एग्जाम में पूछे गए हैं, उनको पढ़ के याद कर लीजिएगा। वीडियो को अपने दोस्तों को भी ज़रूर शेयर करिएगा जिससे वो भी ये वीडियो देख सकें। चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहला प्रश्न ये रहा स्क्रीन पर। क्वेश्चन नंबर वन देखिए आपसे क्या पूछा गया है, स्वतंत्र भारत के राष्ट्रीय ध्वज का डिजाइन इनमें से किसने बनाया था? स्वतंत्र भारत के राष्ट्रीय ध्वज का डिजाइन इनमें से किसने बनाया था? तो राइट आंसर हो जाएगा स्वतंत्र भारत के राष्ट्रीय ध्वज का डिजाइन जो है पिंगली वेंकैया जी ने बनाया था। राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा, पिंगली वेंकैया जी प्रश्न के लिए राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से किस भाषा में दी इंडियन ओपिनियन पत्र नहीं छापा जाता था? इनमें से कौन सी भाषा में दी इंडियन ओपिनियन पत्र नहीं छापा जाता था? राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो इंडियन ओपिनियन पत्र जो है तमिल भाषा में नहीं छापा जाता था। राइट आंसर हो जाएगा इस प्रश्न के लिए तमिल भाषा सही उत्तर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया। अगला प्रश्न ये रहा स्क्रीन पर, अमेरिका में फ्री हिंदुस्तान अखबार किसने शुरू किया था? अमेरिका में फ्री हिंदुस्तान अखबार किसने शुरू किया था? तो राइट आंसर हो जाएगा अमेरिका में फ्री हिंदुस्तान अखबार जो है तारकनाथ दास ने शुरू किया था। ऑप्शन नंबर डी इस प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा, तारकनाथ दास प्रश्न का सही उत्तर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। अगला प्रश्न है, भारत में सबसे कम वर्षा का क्षेत्र इनमें से कौन सा है? तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो भारत में सबसे कम वर्षा का क्षेत्र कच्छ से लेकर पंजाब हरियाणा तक का क्षेत्र है। राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए इस प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा, कच्छ से लेकर पंजाब हरियाणा तक का क्षेत्र। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगला प्रश्न, भारतीय जीवन बीमा निगम एलआईसी की स्थापना कब हुई थी? क्या उत्तर हो जाएगा इस प्रश्न के लिए? तो भारतीय जीवन बीमा निगम एलआईसी की स्थापना जो है 19 जनवरी 1956 में हुई थी। ऑप्शन नंबर बी प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा 19 जनवरी 1956। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। अगला प्रश्न ये रहा आपके सामने। प्रश्न है, पहली बार डाक टिकट कहां पर जारी की गई थी? पहली बार डाक टिकट कहां पर जारी की गई थी? राइट आंसर क्या है प्रश्न के लिए? तो यहां पर सही उत्तर हो जाएगा डाक टिकट पहली बार जारी की गई थी कराची में। ऑप्शन नंबर बी प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा, कराची प्रश्न का राइट आंसर है इसके लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, अगला प्रश्न है, निम्न में से भारत के किन क्षेत्रों में 200 मिलीमीटर वर्षा होती है? क्या उत्तर हो जाएगा? 200 मिलीमीटर वर्षा भारत के किन क्षेत्रों में होती है? तो सही उत्तर हो जाएगा, राइट आंसर है जम्मू कश्मीर क्षेत्र जो है 200 मिलीमीटर वर्षा का क्षेत्र है। Right answer option number Jammu प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा, जम्मू कश्मीर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। नागरिक सेवाओं के लिए प्रतियोगी परीक्षा प्रणाली को सिद्धांततः स्वीकार किया गया था कब? नागरिक सेवाओं के लिए प्रतियोगी परीक्षा प्रणाली को सिद्धांततः कब स्वीकार किया गया था? तो अठारह सौ तिरपन, ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर सही उत्तर हो जाएगा, अठारह सौ तिरपन में स्वीकार किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया। अगला प्रश्न, पुणे में मुंबई से कम वर्षा होती है, कारण क्या है? पुणे में मुंबई से कम वर्षा होती है, इसका मुख्य कारण क्या है? राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो पुणे में मुंबई से कम वर्षा होती है, क्यों? क्योंकि ये वृष्टि छाया प्रदेश में पड़ता है, वृष्टि छाया। ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर सही उत्तर हो जाएगा। जब बादल मुंबई से पुणे की ओर जाते हैं तो बीच में पड़ने वाले ऊंचे ऊंचे पर्वत बादलों को आगे नहीं जाने देते हैं, तो बादल पुणे नहीं पहुंच पाते हैं और वर्षा सारी मुंबई में ही हो जाती है। तो राइट आंसर हो जाएगा वृष्टि छाया प्रदेश में पड़ता है पुणे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, अगला प्रश्न क्या है, ये रहा स्क्रीन पर। एनाटॉमी ऑफ सीड्स प्लांट नामक से नामक लेख जो है कब प्रकाशित हुआ था? एनाटॉमी ऑफ सीड्स प्लांट नामक लेख कब प्रकाशित हुआ था? राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो एनाटॉमी ऑफ सीड्स प्लांट नामक लेख जो है 1960 में प्रकाशित हुआ था। ऑप्शन नंबर बी प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा, 1960 प्रश्न का सही उत्तर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया। अगला प्रश्न ये रहा स्क्रीन पर। पंचायती राज संस्थाओं के निर्वाचन के लिए उत्तरदायी इनमें से कौन है? पंचायती राज संस्थाओं के निर्वाचन के लिए इनमें से कौन उत्तरदायी है? राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो पंचायती राज संस्थाओं के लिए इनमें से कौन निर्वाचन के लिए उत्तरदायी है? तो राज्य निर्वाचन आयोग। ऑप्शन नंबर बी प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा, राज्य निर्वाचन आयोग प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया। अगला प्रश्न, फूड चेन शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम किसने किया था? फूड चेन शब्द का प्रयोग सबसे पहले किसने किया था? तो राइट आंसर हो जाएगा लिंडमैन ने फूड चेन शब्द का प्रयोग सबसे पहले किया था। ऑप्शन नंबर लिंडमैन प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया। अगला प्रश्न ये रहा स्क्रीन पर। दूरदर्शन का दैनिक राष्ट्रीय कार्यक्रम किस वर्ष आरंभ किया गया था? राइट आंसर क्या है? दूरदर्शन का दैनिक राष्ट्रीय कार्यक्रम किस वर्ष शुरू हुआ था? सही उत्तर क्या है? तो दूरदर्शन का दैनिक राष्ट्रीय कार्यक्रम 1972 में शुरू हुआ था। ऑप्शन नंबर सी प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। 1972 प्रश्न का सही उत्तर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगला प्रश्न ये रहा स्क्रीन पर। मयूराक्षी परियोजना से भारत के कौन से दो राज्य लाभान्वित होते हैं? मयूराक्षी परियोजना से भारत के कौन से दो राज्य लाभान्वित होते हैं? राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो मयूराक्षी परियोजना से पश्चिम बंगाल और झारखंड। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर सही उत्तर हो जाएगा। पश्चिम बंगाल और झारखंड दो राज्य लाभान्वित होते हैं, सही उत्तर हो जाएगा प्रश्न के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया। अगला प्रश्न ये रहा स्क्रीन पर। बयालीसवें संविधान संशोधन अधिनियम निम्नलिखित में से किस समिति की रिपोर्ट के आधार पर तैयार किया गया था? बयालीसवां संविधान संशोधन अधिनियम किसकी रिपोर्ट की आधार पर, किस समिति की रिपोर्ट के आधार पर तैयार किया गया था? तो राइट आंसर हो जाएगा बयालीसवां संविधान संशोधन अधिनियम जो है ये स्वर्ण सिंह समिति की रिपोर्ट पर तैयार हुआ था। राइट आंसर है स्वर्ण सिंह समिति प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया। अगला प्रश्न, वे राष्ट्रीय नेता कौन थे जो 1925 में सेंट्रल लेजिस्लेटिव असेंबली के अध्यक्ष निर्वाचित हुए थे? वे राष्ट्रीय नेता कौन थे जो 1925 में सेंट्रल लेजिस्लेटिव असेंबली के अध्यक्ष निर्वाचित हुए थे? तो सही उत्तर हो जाएगा विट्ठल भाई पटेल साहब। ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर सही उत्तर हो जाएगा। विट्ठल भाई पटेल अध्यक्ष निर्वाचित हुए थे सेंट्रल लेजिस्लेटिव असेंबली के। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगला प्रश्न है, नीलगिरी के पर्वतीय क्षेत्र में कौन सा जलप्रपात स्थित है? नीलगिरी के पर्वतीय क्षेत्र में कौन सा जलप्रपात स्थित है? सही उत्तर क्या है प्रश्न के लिए? नीलगिरी के पर्वतीय क्षेत्र में कौन सा जलप्रपात स्थित है? सही उत्तर हो जाएगा तो पायकारा जलप्रपात स्थित है। ऑप्शन नंबर डी प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा, पायकारा जलप्रपात स्थित है, सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया। अगला प्रश्न, सहस्त्रधारा जलप्रपात कहां पर स्थित है? क्या उत्तर हो जाएगा प्रश्न के लिए? सहस्त्रधारा जलप्रपात कहां पर स्थित है? सही उत्तर क्या हो जाएगा इस प्रश्न के लिए? तो सहस्त्रधारा जलप्रपात मसूरी में है। ऑप्शन नंबर मसूरी प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। राइट आंसर है सहस्त्रधारा जलप्रपात कहां पर है? तो मसूरी में स्थित है, सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, अगला प्रश्न क्या है? ये रहा स्क्रीन पर अगला क्वेश्चन। प्रश्न है आपके सामने, निम्नलिखित में से सभी तीनों गोलमेज सम्मेलन में कौन भाग लेने गया था या किसने सभी तीनों गोलमेज सम्मेलन में भाग लिया था? राइट आंसर क्या है इस प्रश्न के लिए? तो सभी तीनों गोलमेज सम्मेलन में भाग इनमें से सही उत्तर हो जाएगा। राइट आंसर इस प्रश्न के लिए बी आर अंबेडकर जी प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। Option number B, B R Ambedkar ji ने भाग लिया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, अगला प्रश्न ये रहा स्क्रीन पर। गांधी जी ने दांडी समुद्र तट पर नमक कानून का उल्लंघन किया था कब? राइट आंसर क्या हो जाएगा इस प्रश्न के लिए? गांधी जी ने दांडी समुद्र तट पर नमक कानून का उल्लंघन कब किया था? तो 6 अप्रैल 1930 इस प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। ऑप्शन नंबर बी, समुद्र तट दांडी समुद्र तट पर नमक कानून का उल्लंघन 6 अप्रैल 1930 में किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया अगला प्रश्न, येलो स्टोन नेशनल पार्क कहां पर है? येलो स्टोन नेशनल पार्क कहां पर है? सही उत्तर क्या हो जाएगा? तो येलो स्टोन नेशनल पार्क संयुक्त राष्ट्र अमेरिका राइट आंसर हो जाएगा। ऑप्शन नंबर ए प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा संयुक्त राष्ट्र अमेरिका। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया अगला प्रश्न, 1946 में बनी अंतरिम सरकार में राजेंद्र प्रसाद के पास में कौन सा विभाग था? 1946 में बनी अंतरिम सरकार में राजेंद्र प्रसाद के पास में कौन सा विभाग था? तो खाद्य और कृषि विभाग था। ऑप्शन नंबर सी प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा, खाद्य और कृषि विभाग प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया अगला प्रश्न, फिनिक्स फॉर्म कहां पर है? क्या उत्तर हो जाएगा प्रश्न के लिए? फिनिक्स फॉर्म कहां पर है? राइट आंसर क्या है प्रश्न के लिए? तो राइट आंसर हो जाएगा फिनिक्स फॉर्म जो है डरबन प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। ऑप्शन नंबर डी डरबन प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा। फिनिक्स फॉर्म कहां पर है? डरबन प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सी झील भारत के पश्चिमी तट पर स्थित है? सही उत्तर क्या हो जाएगा? भारत के पश्चिमी तट पर कौन सी झील स्थित है? सही उत्तर क्या है प्रश्न के लिए? Right answer for this question इस प्रश्न के लिए तो भारत के पश्चिमी तट पर झील है अष्टमुदी, इस प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। राइट आंसर है ऑप्शन नंबर अष्टमुदी झील प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, अगला प्रश्न क्या है, ये रहा स्क्रीन पर। क्रीमी लेयर संकल्पना का मतलब क्या होता है? क्रीमी लेयर से आप क्या समझते हैं? तो आर्थिक स्तर के आधार पर वर्गीकरण करना क्रीमी लेयर संकल्पना है। ऑप्शन नंबर बी प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सी कृत्रिम झील है? राइट आंसर क्या हो जाएगा प्रश्न के लिए? तो कृत्रिम झील इनमें से सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर कोडाई कनाल, जो कि तमिलनाडु में स्थित है। राइट आंसर हो जाएगा कृत्रिम झील, ऑप्शन नंबर ए यहां पर सही उत्तर हो जाएगा कोडाई कनाल। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है, पंजशीर घाटी कहां पर है? क्या उत्तर हो जाएगा इस प्रश्न के लिए? तो पंजशीर घाटी जो है अफगानिस्तान में है। राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी यहां पर सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, अगला प्रश्न, 1937 के चुनाव में कांग्रेस द्वारा बहुमत प्राप्त प्रांतों की संख्या कितनी थी? तो यहाँ पर सही उत्तर हो जाएगा 1937 में चुनाव में कांग्रेस के द्वारा बहुमत प्राप्त प्रांतों की संख्या 6 थी। ऑप्शन नंबर डी प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, प्रश्न है राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग आयोग की स्थापना कब हुई थी? क्या उत्तर हो जाएगा? तो राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग आयोग की स्थापना जो है 1993 में हुई थी। ऑप्शन नंबर डी प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला प्रश्न है रेड स्क्वायर कहां पर है? क्या उत्तर हो जाएगा? तो रेड स्क्वायर जो है राइट आंसर है ये है मॉस्को में। ऑप्शन नंबर ए यहां पर सही उत्तर हो जाएगा, राइट आंसर है। दोस्तों ये है आपका क्वेश्चन सेट पेपर, देन ये है आपका सरप्राइज क्वेश्चन, भारतीय संविधान में संशोधन कैसे होता है, इसका आंसर आपको हमें कमेंट बॉक्स में शेयर करना है। दोस्तों रोज सुबह 8 बजे से मैं लाइव gk पढ़ाता हूं चैनल पर, आप रोज़ मुझसे सुबह आठ बजे से लाइव gk पढ़ने के लिए जुड़ सकते हैं। फ्री क्लासेस होती हैं, आप ज़रूर आइए। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में 2000 gk के क्वेश्चंस की पीडीएफ और 1000 साइंस के क्वेश्चंस की पीडीएफ दोनों ही मैं दे दे रहा हूं। आप दोनों डाउनलोड करके अपने दोस्तों को भी शेयर करिएगा और ख़ुद भी पढ़ के याद कर लीजिएगा। वीडियो पूरा देखा है आपने तो लाइक तो बनता है, तो लाइक ज़रूर करें और अपने दोस्तों को भी ज़रूर शेयर करें। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि रोज़ वीडियो अपलोड होते हैं तो आपको रोज़ की नोटिफिकेशन मिल जाया करेगी। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में। बहुत बहुत धन्यवाद, आपका दिन शुभ हो।